Hello friends, welcome to my kitchen. आज मेरी रेसिपी है ग्रेवी वाले chole. अगर आप इस तरह बनाओगे तो बार-बार इसी तरह ही बनाकर खाओगे। ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं, खाने में बहुत स्वादिष्ट बनते हैं और बहुत जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। मैंने chole को रात को भिगो दिया था। दो लिए हैं तेज़ पत्ते, काली मिर्च, लौंग, sukhi laal mirchi, चार tamatar, चार pyaaz, दस बारह कलियाँ lasan की, namak लिया है मैंने यहाँ पे, लाल मिर्च, garam masala और haldi powder लिया है। सबसे पहले मैं ग्रेवी थी वो tamatar की जो उसको मैंने पीस लिया है। देखो tamatar को मैंने ऐसे ग्रेवी बना ली है। lasan को भी मैंने पेस्ट कर लिया है और pyaaz को भी मैंने कट कर लिया है। अब एक कुकर में ऑयल डालकर हम इसको गरम करेंगे। ऑयल गरम होने के बाद मैंने इसमें दो तेज पत्ते ऐड किए, एक sukhi laal mirchi ऐड कर दी है और मैंने यहाँ पे थोड़े से long, तीन चार long ऐड किए हैं और चार पांच kali mirchi इसमें ऐड कर दो, चार पांच काली मिर्च। अब इनको थोड़ा सा तेल में भून लेंगे हम। हल्का सा भुनने के बाद इसमें हम करेंगे pyaaz ऐड। ये देखिए इसको भुन गए हैं ये। अब इसमें कटी हुई pyaaz ऐड कर दी है मैंने। pyaaz ऐड करने के बाद अब सबसे पहले pyaaz को हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भून लेंगे ऑयल में। ये देखिए pyaaz को लो फ्लेम पर मुझे भुनना है। pyaaz को भुनने के बाद इसमें हम करेंगे lasan का पेस्ट ऐड कर देंगे। अब इसको भी pyaaz के साथ हल्का सुनहरा ब्राउन होने पर भुनेंगे। pyaaz और lasan को भुनने के बाद अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो tamatar की जो ग्रेवी थी पीसी हुई, वो मैं इसमें ऐड करूँगी। इसके लिए पहले सबसे पहले मैंने tamatar की ग्रेवी में namak स्वाद अनुसार डाल दिया है, haldi powder एक चम्मच, एक चम्मच लाल मिर्च और garam masala आधा चम्मच इसमें ऐड कर दिया है मैंने ग्रेवी में tamatar की।
अब ये सभी मसाले और जो tamatar पीसे हुए थे मैंने इसमें pyaaz में ऐड कर दिए हैं। अब आधा गिलास पानी डालकर आप दो सीटियाँ कुकर में लगवाने के बाद कुकर का ढक्कन 10 मिनट के लिए बंद ही रहने दीजिए। इससे क्या होगा, जो ग्रेवी है और मसाले और ज़्यादा इसमें सॉफ्ट हो जाएँगे। अब दो सीटियों के बाद 10 मिनट कुकर को बंद रहने दीजिए। उसके बाद मैंने कुकर को खोल के देख लिया है। ये देखिए मसाले और ग्रेवी कितनी अच्छी तरह बन गई है। pyaaz भी अच्छी तरह से मैश हो गया है और थोड़ा सा इसको और भून लेंगे गैस चालू करके। ये देखिए थोड़ा सा और भुनने के बाद अब इसमें जो chole ऐड करने के लिए मैंने जो chole का पानी है वो एक गिलास में डाल दिया है। ये हम उसमें बाद में ऐड करेंगे। अब इसमें chole ऐड कर लेंगे ग्रेवी में। अब इसको 10-15 मिनट भुनेंगे हम, अच्छी तरह से भुन लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम ही रहना चाहिए, उसमें ही हम chole को भुनते रहेंगे। भुनते भुनते ही थोड़ा सा इसमें अगर आप daniya pati डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आएगा। ये देखिए भुनते भुनते chole में मैंने daniya pati डाल दी है, इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आता है। अभी मुझे पाँच मिनट ही हुए हैं अभी भुनते भुनते, थोड़ा सा मैं ढक्कन लगाकर वापस भुन रही हूँ। इस तरह पूरे दस मिनट chole को भुनना है। भुनने से सभी मसाले वगैरह सब अच्छी तरह से पक जाएँगे। अब इसमें मैं ऐड कर रही हूँ chole masala. ये chole masala ऐड करने के बाद इसका टेस्ट और बढ़ जाता है। chole masala मैंने ऐड कर दिया है और इसको वापस से भून रहे हैं। ये देखिए pyaaz और जो lasan था बिल्कुल भी नहीं दिख रहा था, अब मैंने भून लिया है इसको। अब जो lasan, अब जो उस पानी था जो chole का जो मैंने निकाला था जो उसमें से chole में से, वो मैंने डाल के दो गिलास डाल के अब दो सीटियाँ लगवा दूँगी। दो गिलास हो गए, एक गिलास अब देखो ये रेडी हो गए हैं। ये देखिए इसकी ग्रेवी कितनी अच्छी लग रही है chole की। ये देखिए अब मैं daniya pati से इसे गार्निश कर रही हूँ। इस तरह आप ज़रूर बना के देखिए chole, आपको बहुत ही अच्छे लगेंगे। ये बहुत टेस्टी बनते हैं, खाने में बहुत स्वादिष्ट बनते हैं ये chole. इसे पूड़ी के साथ भी ले सकते हैं और रोटी के साथ भी ले सकते हैं। एक बार इस तरह आप ज़रूर ट्राई कीजिए। अगर आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। Thank you for watching. Bye bye.